हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। आज मैं इस वीडियो में रिवील करने वाला हूं कि मैं Medical Course में कैसे आ गया, मैंने कौन सा कोर्स चूज़ किया है और मैं यहाँ तक कैसे पहुँचा, मेरी क्या जर्नी है, इन सब चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। लेकिन आगे जाने से पहले आप लोगों से कह देना चाहता हूँ कि हमारे यूट्यूब चैनल पर हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होने वाले हैं, तो make sure to subscribe our YouTube channel and be a part of Chalk Talk family. चलिए बात करते हैं। मैंने माइक्रोबायोलॉजी किया है B.Sc में और M.Sc में, उसके बाद मैं मेडिकल फील्ड में आया हूँ। कैसे आया हूँ, क्यों आया हूँ, इसके पीछे एक रीज़न है और कौन सा कोर्स कर रहा हूँ इसके पीछे भी एक रीज़न है। दोस्तों सबसे पहले जब मैं इलेवन ट्वेल्थ की मैंने तैयारी करनी शुरू की थी, इलेवन ट्वेल्थ में एडमिशन लिया था, मुझे नहीं पता था कि कोई प्री मेडिकल टेस्ट भी होता है। मैंने पीसीबी ले लिया, बायोलॉजी ले लिया, लेकिन साथ में प्रॉब्लम थी कि बायोलॉजी के साथ में फिजिक्स और केमिस्ट्री भी आई थी। फिजिक्स में हाथ बिल्कुल भी साफ नहीं था, बायोलॉजी बहुत पसंद थी। जब हम इलेवन ट्वेल्थ क्लास में आए तो पता चला कि एक प्री मेडिकल टेस्ट होता है जिसको उस टाइम पर ए I P M T कहते थे, उसकी तैयारी हमने भी शुरू कर दी। बायोलॉजी में मार्क्स अच्छे आ गए, लेकिन फिजिक्स केमिस्ट्री अच्छी ना होने की वजह से मार्क्स उसमें रह गए और सिलेक्शन पी एम टी में नहीं हो पाया। एक साल ड्रॉप लिया था मैंने, बट मैं बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गया था फिजिक्स और केमिस्ट्री से। लाइफ में बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस भी थे, मतलब, अ, डिस्ट्रैक्शंस लाइक कभी कुछ कभी कुछ। उस टाइम पर स्मार्टफोन इतने ज़्यादा नहीं होते थे, लेकिन छोटे-छोटे चलने शुरू हो गए थे, तो स्मार्टफोन उनमें से एक डिस्ट्रैक्शन था मेरी लाइफ में। फ्रस्ट्रेश-, फ्रस्ट्रेशन हो गया। फ्रस्ट्रेट होने के बाद में मैंने सोचा कि एक काम करते हैं, इस आइडिया को ड्रॉप आउट करते हैं। फैमिली में कोई इतना ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था कि कोई मुझे ये गाइड कर सकता, मोटिवेट कर सकता कि एक साल और ड्रॉप कर लो या प्राइवेट में एडमिशन ले लो या विदेश जाकर भी आप एमबीबीएस कर सकते हो। पैसे की कमी नहीं थी, लेकिन कोई मेंटोर नहीं था। मेंटोर की कमी होने की वजह से मैं फ्रस्ट्रेट हो गया और मैंने डिसाइड किया कि एक काम करते हैं, B.Sc बायोटेक में एडमिशन लेते हैं। एडमिशन लेने के लगे कॉलेज में, ऑलरेडी लेट थे। वहाँ जाकर कॉलेज वालों ने कहा B.Sc बायोटेक फुल हो चुका है, लेकिन एक ऐसा ही कोर्स हमारे पास में है माइक्रोबायोलॉजी, B.Sc Microbiology, आप उसमें एडमिशन ले सकते हो। B.Sc Microbiology का नाम मैंने पहली बार वहाँ सुना था। एडमिशन ले लिया क्योंकि एडमिशन कहीं और मिल नहीं रहे थे। अच्छा कॉलेज था जिसमें मैंने एडमिशन लिया था। तो उस कॉलेज में एडमिशन लेने के बाद माइक्रोबायोलॉजी मैंने पढ़नी शुरू की, मुझे माइक्रोबायोलॉजी से प्यार हो गया। माइक्रोबायोलॉजी मुझे बहुत पसंद आई और एक ही साल में लगभग मैंने सारी माइक्रोबायोलॉजी पढ़ डाली, पूरा अपने फाइनल ईयर तक की। और माइक्रोबायोलॉजी B.Sc ग्रेजुएशन में I was one of the brilliant students. मैंने बहुत अच्छे मार्क्स आए। क्लासेस अटेंड नहीं करता था, किसी सेमेस्टर में सोलह परसेंट अटेंडेंस थी, किसी में दस परसेंट, किसी में बीस परसेंट, लेकिन माइक्रोबायोलॉजी अच्छी लगती थी, इसलिए सीख बहुत कुछ लिया और स्किल्स बहुत सारे डेवलप कर लिए। ग्रेजुएशन में ही स्टार्टिंग की मैंने अपने इस यूट्यूब चैनल की, और उस टाइम पर मैं लोगों को बताने लगा कि माइक्रोबायोलॉजी कैसा हो सकता है, B.Sc कैसा हो सकता है, क्या करियर ऑप्शंस हो सकते हैं। कुछ लोगों को पढ़ाना भी शुरू किया। तो ग्रेजुएशन में मेरे पास एक जॉब थी, तो जॉब को लेकर अपन को टेंशन नहीं थी कि जॉब कैसे आती है, यह था कि जॉब मिल ही जाती है। B.Sc कंप्लीट हुआ, सोचा कि पीजी भी करेंगे माइक्रोबायोलॉजी में। एक जगह एक यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया।
पीजी से हमने पीजी में एड माइक्रोबायोलॉजी में, B.Sc में जो तैयारी की थी माइक्रोबायोलॉजी की, M.Sc में पूरी काम आई, बिना पढ़े M.Sc चुटकियों में पास हो गई। उसके बाद <laughs> M.Sc पास करते करते मैं बहुत सारे लोगों को गाइड कर चुका था कि B.Sc कैसा कोर्स है, क्या चलता है, और मुझे M.Sc करते करते ये रियलाइज़ भी हो गया था कि इंडिया में माइक्रोबायोलॉजी या फिर B.Sc बायोटेक में अभी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम हैं, अगर हैं भी तो पे स्केल उतना अच्छा नहीं है। इस चीज़ का शिकार हो गए मेरे बहुत सारे बैचमेट्स जिनको जॉब नहीं मिल पाई ठीक से, या उन्होंने फील्ड चेंज कर लिया। तो ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक था। कोर्स बहुत अच्छा था, सीखने के लिए बहुत अच्छा था, अब आज भी सीखने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम है, और अगर हैं भी तो पे स्केल उतना अच्छा नहीं है, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, इससे ज़्यादा फ्रेशर्स को जॉब नहीं मिलती, उसमें भी एक्सपीरियंस मांग लेते हैं एक दो साल का। तो M.Sc करते करते रियलाइज़ हो गया था कि इसमें इतना ज़्यादा हमें कुछ मिलने वाला नहीं है, बट मैं M.Sc करते करते एक बहुत अच्छा टीचर बन गया था। मैं बच्चों को पढ़ाने लगा था, नीट वालों को बायोलॉजी पढ़ाने लगा था। जॉब मेरे पास में थी, यूट्यूब चैनल अच्छा ग्रो कर रहा था मेरा, तो मुझे नीट के एग्ज़ाम के लिए अपने ही स्टूडेंट्स को मुझे पेपर एनालाइज करके बताना था। जैसे कि अभी आपका एग्ज़ाम होने वाला है नीट का, तो वो पेपर शाम को एनालाइज करके स्टूडेंट्स को बताना था कि आपके पेपर में ये ये क्वेश्चंस आए हैं और ये ये क्वेश्चंस आप लोग देख लो। उसके बाद में मैंने सोचा, अपर एज लिमिट हट गई थी नीट में से जो 25 साल की थी। मैंने क्या किया, मैंने एग्ज़ाम दिया नीट का, और एग्ज़ाम देने के बाद में मैं इसलिए गया था एग्ज़ाम देने के लिए क्योंकि मुझे पेपर को एनालाइज करना था, मुझे किसी से दूसरे से पेपर नहीं चाहिए था। तीन घंटे का टाइम सेंटर में मिल गया था, वहीं बैठकर पूरा का पूरा बायोलॉजी का पेपर एनालाइज किया। और मैंने क्या किया, कुछ उसमें से जो क्वेश्चंस थे वो अटेम्प्ट करके ओ एम आर शीट में रख दिए, ताकि जो इन्विजिलेटर को ये ना लगे कि मैं सिर्फ और सिर्फ पेपर पढ़े जा रहा हूँ, पेपर को सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, किसी को शक ना हो। मैंने इतने क्वेश्चंस उसमें अटेम्प्ट कर दिए कि मेरा क्वालिफाई हो सकता था। रिजल्ट आया, रिजल्ट आने पर मेरा just qualified, to be very frank बहुत ज़्यादा मैं अटेम्प्ट करके नहीं आया था। मेरा जो पेपर था वो जस्ट क्वालिफाइड था, प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए काफ़ी था। बच्चों को एनालाइज करके बता चुका था कि पेपर कैसा है। मेरे फादर ने कहा कि एक काम कर, मेरा एक सपना था कि मैं तुझे डॉक्टर देखूं, तू M.SC Microbiology कर चुका है, अगर तेरी हिम्मत हो, तेरे अंदर जज्बा हो, तो तू एक काम कर, तू एडमिशन ले ले मेडिकल में। And literally I was shocked. मैं अच्छी जॉब कर रहा था, मेरे पास लाखों रुपए महीने के आराम से मैं कमा रहा था, बट जब मेरे फादर ने ये बात कही तो मेरे अंदर वो जज्बा दोबारा से पैदा हो गया जो इलेवन ट्वेल्थ क्लास के टाइम पर मेरे अंदर था कि डॉक्टर बनना है। मैंने अपने फादर की आंखों में एक चमक देखी कि हाँ यार, ये मेरे फादर का ड्रीम था, मैंने अपना तो कर लिया, माइक्रोबायोलॉजी मुझे पसंद है, माइक्रोबायोलॉजी में पीजी कर लिया, अब एक काम करते हैं, फादर का सपना पूरा करते हैं, साथ में पार्ट टाइम जॉब भी करते रहेंगे। तो तब मैंने काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर लिया। काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के बाद में मैंने जो था फर्स्ट राउंड हुआ, सेकंड राउंड हुआ, <laughs> मैंने पैसे भी जमा कर दिए कॉलेज में कि मेरी सीट बुक कर दो।
मेरा मन बदल गया, मैंने काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया। फर्स्ट राउंड निकल गया, सेकंड राउंड निकल गया। मैं अपने पैसे लेने के लिए वापस गया, उन्होंने कहा फाइनल राउंड बाकी है, उसके बाद हम आपको पैसा वापस कर देंगे। लेकिन उनकी सीट फुल हो चुके थे। मैं मैंने अपने फादर से कहा कि सीट तो फुल हो चुके हैं, अभी एक और राउंड बाकी है। तो मेरे फादर ने फिर कहा कि एक काम कर, मैं अभी भी कह रहा हूँ कि अगर एडमिशन हो रहे हैं तो एडमिशन ले ले। मैं दूसरे कॉलेज में गया बात करने के लिए, उन्होंने कहा कि हाँ सीट खाली है, तो मैं फाइनल राउंड में जाके काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया और मुझे कॉलेज अलॉट हो गया, प्राइवेट कॉलेज। और मैंने जो कोर्स चूज़ किया उस कोर्स का नाम है BAMS, bachelor in Ayurvedic medicine and surgery. इसके पीछे एक रीज़न था। देखो, MBBS अगर मैं करने के लिए जाता तो शायद मैं कहीं ना कहीं पार्ट टाइम जॉब नहीं कर पाता, क्योंकि वहाँ पर कॉलेज का करिकुलम थोड़ा ज़्यादा टफ मुझे लग रहा था। दूसरी बात, MBBS की फ़ीस बहुत ज़्यादा हाई हो चुकी थी मेडिकल कॉलेजेस में, और वहाँ पर मुझे हॉस्टल में ही रहना पड़ता। मेरे घर के आसपास कोई ऐसा मेडिकल कॉलेज MBBS का नहीं था जिसमें मैं एडमिशन ले पाऊँ। सीट सबके फुल हो चुके थे। मैंने आयुर्वेदा के बारे में पढ़ा, सब कुछ, सारा सिलेबस देखा, सारी की सारी चीज़ें मैंने एनालाइज की और मुझे लगा कि ये BAMS को अच्छा बना दिया गया है इवन BDS से, और कहीं ना कहीं MBBS के लेवल पर लाकर खड़ा कर दिया गया है। ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आप BAMS में सब कुछ एनाटमी, फिजियोलॉजी, मॉडर्न साइंस सब कुछ पढ़ोगे अलॉन्ग विद आयुर्वेदा पोर्शन। तो मुझे उसका सब कुछ अच्छा लगा, एडमिशन ले लिया BAMS में। पहली बार कॉलेज में गया, पता चला अच्छा BAMS वालों को भी डाइसेक्शन करवाते हैं। वाइट कोट पहना, आंखों में एक अलग चमक थी, थोड़ी थोड़ी आंखें गीली भी हो गई कि हाँ चलो यार फादर का सपना पूरा करना होता है ना कि लड़कों के लिए एक अलग प्राउड मोमेंट होता है जब उनके फादर का सपना पूरा होता नजर आता है। तो मैंने वहाँ पर जाकर वाइट कोट पहना, मतलब जिसको हम एप्रन बोलते हैं, और अपनी डाइसेक्शन किट ली, अपने एक डाइसेक्शन हॉल में गए और कैडेवर को पकड़ के जो डाइसेक्शन करना शुरू किया है, सच बता रहा हूँ मेरी लाइफ का वो बेस्ट मोमेंट था। आपको पिक्चर्स वीडियोस भी दिखा दूंगा मैं। जब डाइसेक्शन कर रहे थे उस टाइम पर मैं लग रहा था कि सातवें आसमान पर हूँ, और इतना पसंद आया, इतना पसंद आया मुझे कि मैंने सोच लिया कि अब तो ये कंप्लीट करके ही हटेंगे, डॉक्टर बन के ही निकलेंगे। क्योंकि पहले मैंने Ph.D करने का सोचा था, लेकिन Ph.D को ड्रॉप करके मैंने BAMS में एडमिशन ले लिया। Ph.D भी पाँच साल लगते, BAMS भी पाँच साल लगते। BAMS में क्लिनिशियन बन सकते हो, अपना प्रैक्टिस कर सकते हो। Ph.D में सिर्फ नाम के आगे डॉक्टर लगेगा, जॉब ही करोगे, रिसर्च में जा सकते हो। तो BAMS में एडमिशन ले लिया और यहाँ से शुरुआत हुई मेरे BAMS की। BAMS में जब पढ़ना शुरू किया तब पता चला कि इसमें सारा कुछ मॉडर्न पोर्शन भी है, सारा कुछ आयुर्वेदिक पोर्शन भी है। आयुर्वेदिक पोर्शन थोड़ा सा टफ लग रहा है अभी भी, क्योंकि मेरा चल रहा है BAMS, और अभी मेरा बस ये है एक साल पूरा हो गया है, क्योंकि इसमें प्रोफाइल सिस्टम होते हैं, 18 महीने में एक बार यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम होते हैं, एक साल का सिस्टम नहीं है, डेढ़ साल का सिस्टम है। तो एक साल कंप्लीट हो गया है, सेकेंड ईयर शुरू हो गया है मेरा। और आयुर्वेदिक पोर्शन थोड़ा सा टफ लग रहा है क्योंकि वो एक अलग ही अप्रोच है मेडिसिन्स और पूरा डिजीज़ को ट्रीट करने के लिए, और कहीं ना कहीं वो एलोपैथिक से मुझे ज़्यादा बेहतर लग रहा है क्योंकि वहाँ पर हमको परमानेंट ट्रीटमेंट देखने के लिए मिलता है और एक ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट, ज़बरदस्त अप्रोच देखने के लिए मिलती है डिजीज़ को ट्रीट करने के लिए। मॉडर्न भी पढ़ रहे हैं, आयुर्वेदिक भी पढ़ रहे हैं। तो BAMS अभी चल रहा है। BAMS के ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियोस भी बनाए हैं कि BAMS कैसा है, BAMS कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पर्सनली मैं उस कोर्स को एनालाइज कर चुका हूँ, ज़बरदस्त है। आप लोग भी चाहो तो अभी 2023 का 7 मई को एग्ज़ाम होने वाला है, या अगर आप आगे भी चाहते हैं तो आप BAMS कर सकते हो। साथ ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने एक ट्वीट कर कर यह भी बताया था कि आयुष डॉक्टर्स, आयुष डॉक्टर्स बोलते हैं जिन्होंने BAMS, BUMS, BHMS किया, उनको आयुष डॉक्टर्स बोलते हैं, कि उनको इक्वल कर दिया गया है एलोपैथ डॉक्टर्स के, जो MBBS वाले डॉक्टर्स होते हैं। लेकिन लिखित में अभी चीज़ें नहीं मिली हैं, लेकिन आने वाले कुछ टाइम में ये सब चीज़ें इक्वल हो जाएंगी। ऑन पेपर भी सैलरी वगैरह भी सेम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमारे इंडियन गवर्नमेंट ने एक आयुष मिनिस्ट्री बना दी है, आयुष मंत्रालय। क्योंकि BAMS course के लिए स्पेसिफिकली इसको रिफाइन करने के लिए, बहुत ज़्यादा रिफाइन करने के लिए एक अलग इंडियन गवर्नमेंट में मंत्रालय बना दिया गया है। इसका भी बेनिफिट मुझे मिला। तो कहीं ना कहीं अब जब तक मेरा BAMS कंप्लीट होगा, BAMS और MBBS इक्वल हो चुके होंगे, पे स्केल इक्वल हो चुका होगा और बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ होंगे। हम गायनेकोलॉजी में जा सकते हैं, पेडियाट्रिशियन में जा सकते हैं, हम कहीं ना कहीं टॉक्सिकोलॉजी में जा सकते हैं, माइक्रोबायोलॉजी भी इसमें पढ़ेंगे, हम इसमें इमरजेंसी मेडिसिन भी पढ़ेंगे, हम इसमें स्पोर्ट्स मेडिसिन भी पढ़ेंगे, सब कुछ पढ़ेंगे इसमें। तो हम जो चाहें वो इसमें कर सकते हैं और यही रीज़न था मेरा BAMS को चूज़ करने का। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कंफ्यूज होंगे इन सब चीज़ों को लेकर कि MBBS में एडमिशन नहीं हुआ है तो क्या करेंगे, BAMS में लेंगे, कहाँ एडमिशन लेंगे। अगर आपका MBBS में नहीं होता है, BAMS में आप एडमिशन ले सकते हैं, तो मैं आपसे कहूँगा कि आप आंख बंद करके एडमिशन ले लीजिए। इन टुडेज़ टाइम मैं कह सकता हूँ it is one of the best course out there MBBS के बाद में। MBBS एक अलग अप्रोच है, BAMS एक अलग अप्रोच है, लेकिन आपसे एक बात सिंपली ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप BAMS में एडमिशन लेते हैं तो आप ये सोचकर एडमिशन लीजिएगा कि BAMS मेरी फर्स्ट चॉइस है, ना कि ये सोचकर कि MBBS में नहीं हुआ तो BAMS में ले लेता हूँ। नहीं तो आपका दिल वो होता है ना कि जब प्यार हुआ गधे से तो घोड़ी क्या चीज़ है, आपका दिल पड़ा रहेगा MBBS में, BAMS पढ़ने के लिए जाओगे तो आपका मन नहीं लगेगा। तो फर्स्ट चॉइस सोचकर एडमिशन लोगे तो बहुत मज़ा आएगा, एक्सप्लोर करने के लिए भर भर के चीज़ें हैं। और ये मेरी जर्नी थी कि कैसे मैं मेडिकल में आ गया। साथ में मैं अपना यूट्यूब चैनल भी चला रहा हूँ, जॉब भी कर रहा हूँ, अपना BAMS भी कर रहा हूँ। एंड अब आप लोगों से मैं कह सकता हूँ कि yes guys, I am a microbiologist, a YouTuber, a doctor to be, and a teacher. तो ये सब चीज़ें हैं मैं कर रहा हूँ, साथ में आप लोग भी कर सकते हो। अगर आपको मेरी ये स्टोरी, ये जर्नी पसंद आई हो कि मैं मेडिकल में कैसे आया, तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा। हंड्रेड के भी कंप्लीट होने वाले हैं चैनल के ऊपर, तो Chalk Talk फैमिली का एक पार्ट बनिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक कीजिए। जो कोई आपके दोस्त वगैरह हैं जो सुनना चाहते हैं इस तरह की कोई स्टोरी, उनको भी शेयर कर सकते हैं आप। इस वीडियो में इतना ही। Bye bye everyone, take care.